Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है सैयद वारिस शाह और आप देख रहे हैं Freak Reviews. So finally friends, iPhone ने इन 2022 लॉन्च किया है अपना new model iPhone special edition, जो कि I think किसी भी हवाले से Special Edition तो नहीं लगता, बल्कि मेरे ख्याल में यहाँ पे इसको ये कहना ज़्यादा बेहतर रहेगा कि Special Edition के बजाय सिंपल एडिशन ज़्यादा बेहतर लगता है। iPhone SE formula बहुत ही सिंपल है, like new chip, old body and low price, और iPhone SE तैयार। इस साल आईफोन A15 bionic chip, जो कि उनका बहुत ही सुपर फास्ट चिप है, और इसके साथ साथ आईफोन 8 का ओल्ड बॉडी जो कि I think 2018 में आया और आज से 4 साल पुरानी बॉडी अगेन इस फ़ोन में भी इम्प्लांट की गई। और फाइनली the price $429। यह देखने वाली बात यह है कि लास्ट ईयर तक ये फार्मूला तो यकीनन काम करता रहा है, लेकिन अब 2022 में 2 साल बाद $429 में I think ये एक बहुत ही आउटडेटेड और एक अनबैलेंस्ड फ़ोन है, क्योंकि इस प्राइस टैग में आपको दूसरे जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं वो एक फुल फीचर पैक्ड फ़ोन आपको ऑफर कर रहे हैं। लाइक इसी प्राइस टैग में हाई रिफ्रेश रेट आपको मिल जाता है, बेहतर battery life मिल जाती है, उसके साथ साथ क्वाड कैमराज आपको मिल जाते हैं, और इस फ़ोन में ऐसा कुछ भी नहीं है। और यही बात मैंने अभी कही कि इन सब कमियों के बावजूद ये एक इंतहाई अनबैलेंस्ड फ़ोन है, और वो भी 2022 में, जबकि $400 में आपको बाकी तमाम फीचर्स जो हैं वो सब दूसरी कंपनीज ऑफ़र कर रही हैं। तो आईफोन ने पता नहीं क्या सोच के ये फ़ोन बनाया। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक ये है कि इसी iPhone special edition, so called special edition 2022 में A15 bionic chip है, जो कि इस वक्त के सबसे महंगे Galaxy Android phone Samsung S22 Ultra से भी ज़्यादा फास्ट है। और यही चीज़ इसको बहुत ख़ास बनाती है, जो कि आने वाले 3, 4 और I think 5 सालों तक बहुत ज़्यादा तेज़ और ज़बरदस्त चलने वाला फ़ोन रहेगा। और इसके साथ साथ जो सॉफ्टवेयर अपडेट्स हैं वो भी I think iPhone जो है आपको आने वाले 5 इयर्स तक तो डेफिनेट आपको मिलती रहेगी। सो सिर्फ इस एक कंडीशन में ये एक फ्यूचर पैक फ़ोन है। अगर जो लोग इस फ़ोन को वाकई एक लॉन्ग टर्म यूज़ करना चाहते हैं, low budget price, I mean low budget तो नहीं है बट आईफोन की कैटेगरीज के हवाले से लो बजट फ़ोन है, और उनका मेन मकसद जो है वो परफॉर्मेंस पे बेस करता है, तो then ये फ़ोन वाकई ऐसे लोगों के लिए बहुत ही सूटेबल और ज़बरदस्त ऑफ़र है, वो भी 2022 में। और I think ये एप्पल का आखिरी $400 वाला फ़ोन होने वाला है। इस फ़ोन में आपको 5G network भी मिलेगा और इसके साथ साथ दुनिया में सबसे ज़्यादा बैंड्स को सपोर्ट करने वाला भी ये फ़ोन है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको 1 GB extra RAM भी मिलने वाली है, जो कि इसे प्रीवियस मॉडल में तकरीबन 3 GB थी, बट यहाँ पर आपको 4 GB RAM मिल रही है, और वो भी DDR5।
और ये सारी चीज़ें मिलकर इसको परफॉर्मेंस वाइज आईफोन 13 जैसा ही बनाएंगे, यानी कि आपको सब कुछ आईफोन 13 वाला मिल रहा है, बट एक ओल्डर बॉडी और बहुत सारी दूसरी कमियों के हवाले से। और इसके अलावा एक बेहतरीन चीज़ जो मुझे यहाँ पे इसके यूज़ के हवाले से सबसे बेहतर लगी वो इसका कैमरा है, यानी कि 12 मेगापिक्सल का सिर्फ एक कैमरा दिया गया है, क्वाड कैमरा सेटअप, इवन के दो कैमराज भी नहीं है, लेकिन ये कैमरा बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके एक बेटर कंट्रास्ट रेशो आपको मिलेगा, बहुत ही बैलेंस कलर मिलेंगे, नियर टू नेचुरल, और इसके साथ साथ नॉइस मैनेजमेंट बहुत ज़बरदस्त आती है। और जो बैकग्राउंड ब्लर है वो हालांकि सॉफ्टवेयर के थ्रू किया गया है क्योंकि इसमें कोई भी टेलीफोटो कैमरा नहीं है, लेकिन उसके बावजूद बहुत ही ज़बरदस्त बेस्ट नेचुरल बैकग्राउंड लगता है इस फ़ोन से। और उसकी बेसिक वजह यह है कि A15 bionic chip का प्रोसेसिंग पावर जो है वो बहुत ज़बरदस्त है, और उसी A15 bionic chip की वजह से इसके कैमरा में आपको डीफ्यूजन मिलेगा। इसके अलावा आपको हाई डायनामिक रेंज में भी स्मार्ट HDR 4+ मिलने वाला है, और डिफरेंट कलर फिल्टर्स के हवाले से भी ये आपको बहुत अच्छा व्यू देने वाला है, क्योंकि एक ही सीन को डिफरेंट एंगल्स और डिफरेंट लुक्स के साथ आप देख सकते हैं। और इसकी इमेज और उसकी अगेन वही वजह कि image processing power A15 bionic chip की वजह से आउट क्लास है। लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा कमी जो मुझे महसूस हुई वो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की है, क्योंकि अगर इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया जाता तो यकीनन इस फ़ोन से हम और भी ज़्यादा इसको यूज़फुल बना सकते थे। और तमाम फीचर्स के साथ साथ यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट इशू एक ये है इस कैमरा में कि इसके हर चीज़ बेहतरीन है, कलर बैलेंस और dynamics range, everything is good, but low light performance जो कि आईफोन 13 का एक आइकन है कि आईफोन 13, 13 प्रो, 13 प्रो मैक्स में लो लाइट फोटोग्राफी ज़बरदस्त हो रही है, लेकिन यहाँ पे iPhone SE 22 जो कि काफ़ी मंथ्स के बाद लॉन्च किया गया आईफोन 13 के, उसके बावजूद ये बहुत ही पुअर लो लाइट परफॉर्मेंस दे रहा है। और इसके साथ साथ यहाँ पे 2x optical zoom lens भी आपको नहीं मिलेगा, यानी कि अगर आपको किसी भी चीज़ को जूम करना है तो डेफिनेटली डिजिटली उसको क्रॉप करना पड़ेगा, जो कि यकीनन आपके पिक्चर की क्वालिटी को बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ कर देगा। लेकिन हर तरह से आईफोन ने कुछ चीज़ों को प्लस किया है, कुछ माइनस किया है। यहाँ पे आपको मैं आपको ये ज़रूर ऐड करूँगा कि बजट फ़ोन्स में और $400 प्राइस टैग के फ़ोन्स में सबसे बेहतरीन बेस्ट वीडियो कैमरा है, जो कि आपको 4K 60 की वीडियो रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करता है और बेस्ट ऑटो फोकस इस फ़ोन में अवेलेबल है। उसके साथ साथ ग्रेट कलर और कलर्स भी ऐसे कि आपको रियल और नेचुरल टू लाइफ लगेंगे। और आईफोन की तो हमेशा से क्वालिटी रही है कि बेस्ट वीडियो कैमरा जो है वो हमेशा आईफोन का ही रहा है और आईफोन ने उस चीज़ को अपने यहाँ पे भी मिस नहीं किया। हैरानगी की बात यह है iPhone SE 2022 में world class A15 bionic chip, world class camera, ये सब तो उन्होंने डाला है, लेकिन उसके साथ साथ बाकी तमाम चीज़ों में इंतहाई बिलो एवरेज फ़ोन है। iPhone SE 2022 को आईफोन 8 की बॉडी में एडजस्ट किया गया, यानी कि जो कि 2017 में आया था, यानी कि आज से 5 साल पहले, और ये बहुत ही अजीब बात है। हालांकि साइज़ की अगर बात की जाए तो iPhone 13 mini iPhone SE 2022 से भी छोटा है और उसकी स्क्रीन जो है आईफोन 13 मिनी की 5.4 इंच है।
और जबकि iPhone SE 2022 edition में आपको स्क्रीन 4.7 इंच मिलती है और वो भी 722 पिक्सल सपोर्टेड और 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ और 600 मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस लेवल, यानी कि बहुत ही अजीब सा पैकेज बनाया है आईफोन ने। और इस तरह से ये फ़ोन बिल्कुल ही आउटडेटेड लग रहा है, जबकि बाकी सब कंपनीज $400 में आपको बड़ी स्क्रीन, कम से कम 1080 पिक्सल सपोर्टेड स्क्रीन, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट और सबसे बड़ी बात एक अच्छी बिगर 5000 mAh की battery प्रोवाइड कर रही हैं। यहाँ पर सिर्फ देखने वाली बात यह है कि A15 bionic chip तो अच्छी है जो हर तरह से काम करेगी और आपको 13 Pro Max जैसा ही स्मूथ एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगी, लेकिन इस फ़ोन की और बहुत सारी प्रॉब्लम्स के साथ साथ यहाँ पर इसकी बहुत ही कॉम्प्रोमाइज़ battery भी है, जो कि सिर्फ 30 मिनट्स अगर आप मैप्स यूज़ कर लेते हैं तो 10% इसकी battery जो है वो ड्रॉप हो जाती है। और उसके साथ साथ अगर आप गेम खेल लेते हैं या फोटोग्राफी करते हैं तो फिर तो इसकी battery ऐसे गायब होगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। यहाँ पे छोटी battery होने को भी आईफोन इस तरह से ट्रिक यूज़ कर रहा है कि अगर आप इसको 20 वाट चार्जर, जो कि आपको बॉक्स में फ़ोन के साथ नहीं मिलने वाला, अगर आप 20 वाट चार्जर के साथ इस फ़ोन को चार्ज करते हैं तो भी 0 to 100 only within 1 hour कर देगा चार्ज। लेकिन ना तो आपको 20 वाट का चार्जर डब्बे में साथ मिलेगा और ना ही ये फ़ोन एक घंटे में चार्ज होने के बाद आपको कोई 5 to 6 hours का स्क्रीन ऑन टाइम भी नहीं प्रोवाइड करने वाला। लेकिन यहाँ पे आप ये कर सकते हैं कि अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो 5G के बजाय इसको 4G network पे कन्वर्ट रखें ताकि आपकी battery जो है कुछ ना कुछ तो यहाँ सेव रहे। बट अगर आप इसे 5G network पे ही कनेक्ट रखते हैं तो यकीनन आपकी battery एकदम से छूमंतर हो जाएगी और आप हैरान हो जाएंगे कि ये हुआ क्या हमारे फ़ोन के साथ, अभी तो चार्ज किया था। और इन 2 सालों में एप्पल ने iPhone SE 2022 का जस्ट कलर हल्का सा चेंज किया, यानी कि थोड़ा सा डार्क किया है, जो कि इसको I think दूर से देखने में तो बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा कि क्या है। कोई बहुत ही आईफोन लवर हो और कॉन्टीन्यूसली आईफोन का यूज़र हो, वो इन दोनों को साथ कंपेयर करे, एक दूसरे के साथ रखे तो ही वो डिफरेंस बता सकता है। बट एक नॉर्मल मैन डिस्टेंस के हवाले से भी कोई देखे तो शायद कोई बता भी ना सके कि आपने SE 2022 आप यूज़ कर रहे हैं या आप 2 साल पुराना मॉडल यूज़ कर रहे हैं आईफोन सिंपल एडिशन का। और अगर प्राइस के हवाले से बात की जाए तो प्राइस इसकी बेसिक एडिशन जो कि 64 GB है वो है $429 का। लेकिन अगर आप इसकी स्टोरेज थोड़ी सी बढ़ाते हैं और आप जाते हैं 128 पे तो आपको पे करने होंगे $479। और उसके अलावा अगर आप 256 गीगाबाइट्स पे जाते हैं तो आपको पे करने होंगे $579, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्राइस है। और वो भी एक ऐसे फ़ोन के हवाले से जिसकी ना तो लुक चेंज है और इवन इसमें होम बटन भी दिया गया है, इतने बड़े बड़े बेजल्स भी दिए गए हैं। और इन बड़े बड़े बेजल्स को तो तमाम दूसरी एंड्रॉयड कंपनीज यूज़ करना भी छोड़ चुकी हैं अब से तकरीबन 2 साल पहले से। जितने भी फ़ोन आ रहे हैं वो इंतहाई स्मार्ट और more than 90% screen to body ratio के साथ आ रहे हैं और उनकी होम बटन तो अब किसी भी फ़ोन में नहीं होता। लेकिन आपको 2022 में with the name of so called special edition आपको होम बटन भी मिल रहा है, आपको बेजल्स भी मिल रहे हैं, आपको छोटी सी बैटरी मिल रही है। 5 साल पुराने फ़ोन की बॉडी के अंदर एक नया आपको पैकेज बना के आईफोन दे रहा है, जो कि एप्पल सिर्फ इस पर फोकस कर रहा है कि मुझे कैसे अपने यूज़र्स को एक चीप फ़ोन बना के देना है, जो कि उन्होंने सिर्फ प्राइस चीप नहीं रखी है, I think phone की क्वालिटी और अपना नाम भी इंतहाई चीप क्वालिटी का कर दिया है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का रिव्यू iPhone SE 2022 के हवाले से। आपको मेरा रिव्यू कैसा लगा इस कमेंट सेक्शन में काइंडली इसके बारे में ज़रूर बताइएगा। आपसे मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।